हेलो दोस्तों, AdityaClassesExamG channel में आप सबका स्वागत है। बड़ों को सम्मान, छोटों को प्यार के साथ आइए आज की क्लास शुरू करते हैं। आज की क्लास हिस्ट्री की रहेगी, तो आइए पहले हम लोग चर्चा कर लेते हैं हिस्ट्री में सिलेबस क्या है और प्रश्न कैसे आते हैं। ठीक है, सबसे पहले गणेश जी का नाम लेते हुए श्री गणेशाय नमः, फिर शुरू करते हैं क्लास आज की। और सबसे पहले हम चाहेंगे कि आपको ये भी दिखाना चाहेंगे हिस्ट्री से प्रश्न कैसे और कहाँ से आए हैं, क्या पढ़ना है हम लोग को, क्योंकि आप लोग जल्दी कोई बात समझ में आपको जल्दी कोई बात आप लोग मानते नहीं, इसलिए आप लोग को थोड़ा सा मैं कुछ दिखाने के बाद ही क्लास शुरू करूंगा। ठीक है, दो ही सिलेबस हम लोग को पढ़ना है हिस्ट्री संबंधित। यूनिट फाइव में एक तो ब्रह्मांड है, भारत का भूगोल है, और एक है भारतीय संस्कृति की प्रमुख विशेषताएं और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। ठीक है, जब मैं मॉडल पेपर हल करा रहा था तो मैक्सिमम लोग का कमेंट आ रहा था, सर हिस्ट्री से ये प्रश्न नहीं आएंगे, ये एंशिएंट हिस्ट्री से नहीं आएंगे, मिडिवल हिस्ट्री से नहीं आएंगे। आज अभी प्रूफ के साथ दिखाने के बाद क्लास शुरू करेंगे, तो थोड़ा सा पहले हम लोग चर्चा कर लिया जाए। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से प्रश्न अधिक आते हैं, ये तो पढ़ना ही है। तो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को हम लोग कैसे पढ़ेंगे ये देखा जाए। ठीक है, देखिए ये भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की संरचना है और इसके अंतर्गत हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले भारत में कितने गवर्नर जनरल आए और किस भारत के गवर्नर जनरल के समय कौन सी घटना घटी, क्या कथन था, कौन नेता थे, किस सन में कौन सी क्या घटी, कौन सी किताबें लिखी गई, ये सब कुछ हम लोग पढ़ेंगे। उसके बाद भारत की अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कैनिंग के समय हुआ था, जो भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम था। उसके बाद जो है प्रमुख व्यक्तित्व के विषय में पढ़ेंगे कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में कौन-कौन से नेता हैं, क्या उनका कथन था, कौन सी पुस्तक लिखें, और उनसे इसे रिलेटेड करके हम लोग इसको पढ़ने वाले हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना होती है, इसके अधिवेशन कहाँ कहाँ होते हैं और इस अधिवेशन में क्या कहा जाता है, क्या अधिवेशन में प्रस्ताव पास होता है, उसकी चर्चा करेंगे। महात्मा गांधी जब उन्नीस सौ पंद्रह में भारत में आते हैं और वो जो है भारत में आंदोलन शुरू करते हैं, तो भारत के, भारत में महात्मा गांधी के सभी आंदोलन को हम लोग इसमें पढ़ेंगे। उसके बाद नरम दल की गतिविधियां हम लोग देखेंगे, गरम दल की गतिविधियां देखेंगे और गरम दल को ही क्रांतिकारी गतिविधियों के नाम से आप जानते होंगे। ठीक है, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, कृषि संबंधी जितने आंदोलन हुए थे उनको देखना है और घटनाओं के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे। जैसे अक्सर एग्जाम में आता है कि जब भारत आजाद हुआ तो उस समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे, तो एटली थे। जब भारत में भारत छोड़ो आंदोलन चल रहा था तो ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे, चर्चिल थे। ठीक है, ऐसे तमाम प्रश्नों को हम लोग आगे इसको पढ़ेंगे। ठीक है, दूसरी चीज देखा जाए, दूसरा ये पढ़ना है कि भारत की प्रमुख विशेषताएं, भारत की प्रमुख विशेषताओं की शुरुआत कहां से करें हम लोग, तो इसके लिए हम लोग को पहले एंशिएंट हिस्ट्री, मिडिवल हिस्ट्री और मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, तो अभी हिस्ट्री शुरू करने से पहले हिस्ट्री में आपको बताना चाहेंगे कि विभाजन कैसे होता है और कहां से सांस्कृतिक गतिविधियां आपको एंशिएंट हिस्ट्री से पढ़ना है। ठीक है, हिस्ट्री के सिर्फ हम लोग उसी पोर्शन को टच करेंगे जिसमें भारत की संस्कृति से प्रमुख विशेषता होगी, जो आपके एग्जाम में पूछता है। ठीक है, तो सबसे पहले हम चाहेंगे कि देखा जाए कि प्रश्न कैसे आए हुए हैं, ठीक है। और प्रश्न पहले से समय बचे हम लोग का, ये हमने सालवर्ड में हल भी कराया होगा, आप देखे भी होंगे। तो हल कराने के साथ साथ इसमें जैसे भारत में प्रश्न ये आया है, देखिएगा कि भारत, प्राचीन भारत में निम्नलिखित में से किस रानी ने अपने पति की मृत्यु के पश्चात शासन किया? तो नागनिका का नाम मैंने अपने चर्चा किया था। भारत की प्रथम महिला शासिका नागनिका थी। लेकिन अगर चर्चा किया जाए नागनिका किस वंश की थी, तो ये सातवाहन वंश की थी। सातकर्णी प्रथम की पत्नी थी। जब उसकी मृत्यु के बाद ये बच्चों का पालन पोषण करने के लिए शासन किया था और इन्होंने नाना गेट अभिलेख लिखा, उसमें इस बात का चर्चा हुआ है। ये प्राचीन इतिहास का है, ईसा पूर्व की घटना है, इसलिए हम लोग को एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ना ही पड़ेगा। उसके बाद देखिएगा ये बारह एक में आया था। नेक्स्ट है, ये भी 12 जनवरी 2019 को पेपर में आया था कि ऋग्वेद में कितने सूत्र हैं। आयोग ने इस प्रश्न को हटा दिया था क्योंकि इसमें 1028 होना चाहिए, तो ये ऑप्शन नहीं था, 1055 था। तो ये भी आपका ऋग्वेद यानी वैदिक काल के इतिहास को हम लोग पढ़ेंगे। प्राचीन इतिहास के वैदिक काल के इतिहास को 1500 से लेकर 600 ईसा पूर्व के इतिहास को पढ़ेंगे। 1500 से लेकर 1000 इतिहास को ऋग्वैदिक काल और 1000 से छह, छह सौ ईसा पूर्व के काल को उत्तर वैदिक काल कहते हैं, ठीक है। चारों वेदों की रचना वैदिक काल में हुआ था और ऋग्वेद की रचना ऋग्वैदिक काल में हुआ था। तमाम इसकी चर्चाएं हम लोग जो है वैदिक काल की जब एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ेंगे तो उन लोग के लिए मैं जवाब देना चाहता हूं जो बार बार कमेंट कर रहे थे कि सर एंशिएंट से प्रश्न नहीं आएगा, मिडिवल से प्रश्न नहीं आएगा। तो देखिए ये डेट भी मैंने लिखा है 12 जनवरी 2019 शिफ्ट थर्ड का, और ये प्रश्न आया हुआ था। आइए देखते हैं और चर्चा करेंगे, समय कम लेंगे इसमें आपका। भारत, प्राचीन भारत में कांची कहाँ है? तो तमिलनाडु में, ठीक है। एंशिएंट हिस्ट्री का प्रश्न है। आते हैं हम लोग, बौद्ध शिक्षा प्रणाली में निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षण का माध्यम था? तो पाली था। तो हिस्ट्री पढ़ते समय हम आपको बताएंगे समय समय पे कि जितनी घटनाएं घटती हैं, जैसे आपसे पूछा जाए जैन धर्म की जितने भी लिखे गए ग्रंथ किस भाषा में थे, तो प्राकृत भाषा में थे। तुलसीदास ने किस भाषा का प्रयोग किया, तो अवधी भाषा का प्रयोग किया। जितने भी संत आए किस भाषा का प्रयोग किए, साधुकड़ी भाषा का प्रयोग किए। सूरदास जब आए तो किस भाषा का प्रयोग किए, ब्रज भाषा का प्रयोग किए। सम्राट जब अशोक भारत में आया तो किस भाषा का प्रयोग किया, प्राकृत भाषा का प्रयोग किया, ठीक है। मुगलों के दरबार की भाषा क्या थी, तो फारसी थी। तो कौन सा ऐसा मुगल दरबार था जिसके दरबार की भाषा फारसी से उर्दू हो गई, तो मोहम्मद शाह रंगीले। तमाम इसकी चर्चा जब हिस्ट्री को हम लोग पढ़ेंगे तो इस दौरान हम लोग करेंगे, ठीक है। ये सारी प्रश्न हम लोग को, अच्छा प्रश्न आपको मुझे अच्छी तरह से मालूम है इतिहास पढ़ने में क्या दिक्कत होता है। जिन लोग का जीएस या आर्ट विषय नहीं रहा, जो साइंस पढ़े हुए हैं, संस्कृत से hindi से पढ़े हुए हैं, जिनको जीएस से डर लगता है, मैं यकीन के साथ कहता हूं आप लोग इस यूट्यूब चैनल से चिपक जाइए और बिल्कुल आराम से जीएस भी मैं आपके दिमाग में चिपका दूंगा, आराम से आपको आ जाएगा, ठीक है। आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर देखिएगा, ये।
पाँच जनवरी में आया था कि राजा राममोहन राय ने अपनी पुस्तक एकेश्वरवादियों को उपहार में किस भाषा में लिखी, तो फारसी भाषा में लिखी। जैसे प्रश्न आता है इसमें से कि चारों वेदों को हिंदू में, hindi में रूपांतरण किया स्वामी दयानंद सरस्वती ने, तो संस्कृत से रूपांतरण किया किस भाषा में, तो सत्यार्थ प्रकाश को रूपांतरित किया hindi भाषा में, ठीक है। ये प्रश्न ऐसे आते हैं और बहुत लाइटली पढ़ना, ये नहीं पढ़ना कौन सा युद्ध कब हुआ, कौन किसको मारा काटा, किस सन में क्या हुआ, वो जहां आवश्यकता होगी मैं बताऊंगा और लिखा दूंगा, ठीक है। और उसके बाद आते हैं देखिए और प्रश्न क्या हुए आपके एग्जाम में, ये, ये भी 15 दिसंबर के 2018 में आया था कि ब्रिटिश शासकों द्वारा किस रियायत को विलय सिद्धांत के तहत लिया गया, तो झांसी को लिया गया। हीरोज ने रानी लक्ष्मीबाई का जो है, जो है शहीद किया था। आते हैं क्वेश्चन नंबर 25 पे, वेदों की तरफ वापस लौटो किसने कहा था, तो दयानंद सरस्वती ने कहा था। ये हम लोग को वैदिक काल में एंशिएंट हिस्ट्री में ही पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। आते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, गदर पार्टी के संस्थापक का नाम बताइए, तो ये तो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में पढ़ेंगे जब 1913 की घटना आएगी तो इसको चर्चा करेंगे हम लोग इसकी। आते हैं हम लोग निम्नलिखित विद्रोह में कौन सा सिंधु, ये जब कृषि विद्रोह हम लोग पढ़ेंगे, संताल विद्रोह, तो इसकी चर्चा हम लोग करेंगे। आते हैं प्रसिद्ध पुस्तक गीत गोविंद के रचयिता कौन है, तो जयदेव। जयदेव ये मिडिवल हिस्ट्री का प्रश्न है। 1200 ईस्वी में लक्ष्मण सेन के दरबारी कवि, संस्कृत के महाकवि जयदेव थे। इन्होंने रति मंजरी और गीत गोविंद नामक पुस्तक को लिखा। यानी मिडिवल हिस्ट्री हम लोग को पढ़ना ही पढ़ना है। अभी देखिए हिस्ट्री के प्रश्न हम लोगों ने देखा, इधर मिडिवल के प्रश्न को देखा, आगे देखते हैं और कहाँ से प्रश्न आए हैं। 22 मार्च 2015 में ये आया था भारत छोड़ो आंदोलन, खैर ये तो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन पढ़ ही लेंगे हम लोग। उसके बाद देखिएगा महात्मा गांधी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन के अध्यक्ष बने थे, तो बेलगांव अधिवेशन के कर्नाटक में 1924 में बने थे। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में इसको पढ़ाया जाएगा। सूफी संतों में अजमेर, अजमेर को किसने घर बनाया, तो शेख मोइनुद्दीन चिश्ती ने बनाया, याद रखिएगा। लेकिन शेख सलीम चिश्ती का भी दरगाह उत्तर प्रदेश में है, जो याद रखिएगा, जो सलीम के नाम आप जानते होंगे, जहांगीर का नाम इन्हीं के नाम पे इनके पिताजी ने रखा था, ठीक है। आते हैं नेक्स्ट, हम लोग इसकी चर्चा करेंगे, यानी इस प्रश्न को पढ़ने के लिए हम लोग को मिडिवल हिस्ट्री को ही पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। आते हैं नेक्स्ट, भारत का पहला जनरल कौन था? भारत का पहला जनरल कौन था? भारत का पूछ रहा है तो यही विलियम बैटिंग हो जाएंगे। भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? विलियम बैटिंग थे। लेकिन पूछ दे बंगाल के प्रथम गवर्नर कौन थे? लॉर्ड क्लाइव थे। बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो वारेन हेस्टिंग थे। भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो विलियम बैटिंग थे। भारत के वायसराय प्रथम कौन थे? तो कैनिंग थे। तमाम इन प्रश्नों को जानने के लिए मिडिवल हिस्ट्री को आपको जानना ही पड़ेगा, क्योंकि ये प्रश्न पूछा जा रहा है 22 फरवरी 2015 का ये प्रश्न है, ठीक है। आते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, आते हैं 22 फरवरी पे।
ये प्रश्न रिपीट किया गया है, ये अभी चर्चा हुआ था इसका। इसमें देखिएगा तिथि को भी जानना पड़ेगा, तिथि कैसे, ये तो जल्दी याद नहीं होता तिथि, कुछ लोग कहते हैं सर याद नहीं होता हमें, तो ये तिथि आपको याद कराएंगे। जैसे ये प्रश्न है आप देखे होंगे, यानी स्वदेशी आंदोलन 1905, कैबिनेट मिशन 1946 में आया, काकोरी ट्रेन डकैती 1925 में, असहयोग आंदोलन 1920 में, उस तरफ से आएगा। तो ये तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में इसकी हम लोग चर्चा करेंगे ही। तो आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। प्रसिद्ध चितवासल की गुफाएं निम्नलिखित में से किस राज्य में है? जब जैन धर्म को हम लोग एंशिएंट हिस्ट्री में पढ़ेंगे तो जैन धर्म की गुफाएं जो है तमिलनाडु में है, इसकी चर्चा हम लोग करेंगे, ठीक है। बीस पे आते हैं, सम्राट समुद्रगुप्त के काल में निम्नलिखित में से कौन कांचीपुरम का शासक था? तो विश्वगोप, विश्वगोप और गोपराज दोनों में अंतर याद रखिएगा। यानी इसी गुप्त वंश के आखिरी शासक भानुगुप्त का सेनापति जो है गोपराज था, जिसके युद्ध में जो युद्ध में शहीद हो जाता है और उसकी क्षतग्रस्त लाश को जब उसकी पत्नी देखती है तो उसके साथ वो भी शहीद हो जाती है। यानी सती प्रथा का प्रथम वर्णन किसमें किसको मिलता है? गोपराज के समय मिलता है, ठीक है। 510 के ऐहोल अभिलेख में इसकी चर्चा होती है, भानुगुप्त के समय की बात है, यानी मिडिवल यानी ये एंशिएंट हिस्ट्री में आएगा। एंशिएंट हिस्ट्री को देखिए अभी हम लोग को पढ़ना है, ठीक है। इसलिए आपको डिटेल काल का विभाजन करने के साथ मुगल शासक शाह आलम सरला एक जंग की उपाधि किसको दिया था? तो एंटोनी फोलियर को दिया था, ठीक है। मिडिवल हिस्ट्री इसको पढ़ना, इसमें पढ़ना पड़ेगा। भास्कराचार्य की कृति लीलावती जो है फारसी में किसने अनुवाद किया? तो फैजी ने किया। तो जो है भास्कराचार्य की पुत्री का नाम लीलावती था, इन्होंने फारसी में अनुवाद किया। नेक्स्ट है अनहैप्पी इंडिया, उदास भारत के लेखक कौन है? तो लाला लाजपत राय उदास भारत या अनहैप्पी इंडिया के लेखक हैं, ठीक है। ये देखिए एंशिएंट हिस्ट्री से प्रश्न आ गया कि निम्नलिखित में से कालानुक्रम अनुसार व्यवस्थित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट के सही उत्तर का चयन कीजिए। यानी आप एंशिएंट हिस्ट्री जब पढ़ेंगे तो सबसे पहले वेदों की रचना की गई, वेदों की जब रचना करने के साथ साथ ब्राह्मण ग्रंथ की रचना की गई, उसके बाद आरण्यक की रचना की गई, उसके बाद उपनिषदों की रचना की गई या वेदांत की रचना की गई, यानी एक, तीन, दो, चार और पांच, ठीक है। याद रखिएगा बहुत अच्छा मौका है, मैं बता दूं आपसे, एग्जाम लेट हो रहा है तो जिनका भी जीएस कमजोर है एकदम ठीक कर लीजिए, नहीं तो एग्जाम आएगा UPHESC छू के चला जाएगा और तुरंत वहीं गिर जाएंगे, मालूम चलेगा तो काश मुझसे मिस हो गई। बार बार एग्जाम इतने करीब नहीं होते हैं, चौदह से देख लीजिए बाईस आ गया, कितने एग्जाम हुए हैं। इसलिए अभी समय है, आराम से जब तक पेपर नहीं होता है जीएस ठीक से तैयार कर लीजिए, बिल्कुल आराम से वहां पढ़िए जहां आपको समझ में आ रहा है, उस किताब से पढ़िए जो आपके दिमाग में बैठ जा रही है बात, ठीक है। आते हैं क्वेश्चन नंबर नौ पे आते हैं। ये देखिएगा अट्ठाईस नवंबर इक्कीस का है।
निम्नलिखित में से क्रांतिकारी सिल्क षड्यंत्र एक आयोग ने इसको हटा दिया था क्योंकि ये लिखने में गलत हो गया था, तो उबैदुल्लाह सिद्दी आंसर होगा, हमने इसको सही कर दिया था। दुनिया का स्वर्ग किसने कहा, ये आपको पढ़ना पड़ेगा रोमन, यानी आप एंशिएंट हिस्ट्री के बीच में जब इसको पढ़ेंगे तो वहां ये सब चर्चाएं हम लोग करेंगे इसकी, ठीक है। किसने कहा कांग्रेस से ही पवित्र वस्तु, एक और पवित्र वस्तु है वह भारतीयों की स्वतंत्रता है, तो चित्तरंजन दास ने कहा था, ये भी हम लोग इसको भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में पढ़ेंगे, ठीक है। किसने तत्कालीन स्वराज पार्टी को भारत की सबसे सुगठित पार्टी माना, तो बेकन हेडन पढ़ेंगे, ठीक है। भारतीय राष्ट्रवादी नेता दांडी यात्रा की तुलना नेपोलियन की पेरिस यात्रा से की, किसने किया, तो सुभाष चंद्र बोस ने किया। जब महात्मा गांधी ने दांडी यात्रा निकाला, दो ही लोग का स्टेटमेंट था, एक मोतीलाल नेहरू कहते हैं कि दांडी यात्रा भगवान श्री राम की यात्रा के समान था, एक सुभाष चंद्र बोस कहते हैं कि नेपोलियन की यात्रा के समान था, ठीक है। ये प्रश्न आया हुआ है, तो दूसरा डी आंसर होगा। इस शासन के काल में राग दर्पण का फारसी में अनुवाद हुआ, देखिए हम लोग दिल्ली सल्तनत को पढ़ना पड़ेगा हम लोग को इसके लिए, ठीक है, यानी फिरोज शाह तुगलक का आंसर आ जाएगा। और ये हम लोग को पढ़ना है। मेरे कहने का मतलब सारांश क्या है, निष्कर्ष क्या है कि अब हिस्ट्री के क्लासेज में जब आपको मैं हिस्ट्री पढ़ाऊं, आपको मैं मिडिवल हिस्ट्री पढ़ाऊं, तो ये कमेंट मत करिएगा सर एंशिएंट से प्रश्न नहीं आता, मिडिवल से प्रश्न नहीं आता, ये नहीं आता, ऐसे नहीं आता, वैसे नहीं आता, आता है मैंने दिखा दिया, ठीक है। चलिए क्लास शुरू करते हैं, रेडी हो जाइए। चलिए क्लास शुरू कैसे करते हैं, हम लोग हिस्ट्री से क्लास शुरू करेंगे, हिस्ट्री से क्लास और प्राचीन इतिहास से क्लास को शुरू करेंगे, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं हम लोग इतिहास के विषय में चर्चा करेंगे। इतिहास मतलब होता है अतीत का अध्ययन, ठीक है। अतीत का अध्ययन वर्तमान में किया जाए वो इतिहास कहलाता है। और इतिहास के जनक हैं हेरोडोटस, हेरोडोटस, ठीक है। ये यूनान के थे, कहाँ के थे? यूनान के थे। इन्होंने अपनी एक पुस्तक लिखा था और इस पुस्तक का नाम था हिस्टोरिका। क्या नाम था? हिस्टोरिका, ठीक है। अब देखिए इतिहास को देखा जाए तो इतिहास की अगर विभाजन की बात की जाए, इतिहास का विभाजन, तो अलग-अलग पुस्तकों में इतिहास का विभाजन का कुछ अलग-अलग दे रखा गया है सन उनका, लेकिन चूंकि बहुत ज़्यादा डीपली आपके एग्जाम में आने नहीं है, एक सेक्शन से आपके लगभग पांच क्वेश्चन आएंगे, पांच क्वेश्चन से एक दो तीन प्रश्न इससे आएंगे, तो बिल्कुल जो क्रीम चीज हो जो एग्जाम में पूछा जाता है वो बताया जा रहा है, उसको ध्यान से आप, आप देख लीजिए, आपका काम चल जाएगा, ठीक है। इतिहास का विभाजन देखा जाए तो सबसे पहले सीजे थॉमसन ने, जो डेनमार्क संग्रहालय के थे अध्यक्ष थे, उन्होंने इसका विभाजन किया था।
और इस विभाजन को बताने से पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि जो लोग जिनकी हिस्ट्री जीएस कमजोर है कि किसे ईसा पूर्व कहते हैं सर, किसे ईस्वी कहते हैं, किसे बीसी कहते हैं, किसे एडी कहते हैं, किसे सीई कहते हैं, किसे बीसीई कहते हैं, इसकी चर्चा पहले हम लोग कर लेते हैं, ठीक है। फिर इतिहास को शुरू करेंगे, क्योंकि जब जब आपको लिखा रहा है कि इस ईसा पूर्व में कौन सी घटना घटी, इस ईस्वी में कौन सी घटना घटी, और मेरे ख्याल से जब एक एक चीज कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा तो ये ब्रेन आपको इसमें कंटेंट को बैठाएगा नहीं, ठीक है। तो उस कॉन्सेप्ट क्लियर वो करते चलते हैं। तो जैसे मान लीजिए इतिहास को पढ़ने के लिए अगर हम देखा जाए कि मानव ने जन्म कब लिया, मानव ने जन्म, मान लीजिए ये जन्म, मानव सबसे पहला ये मानव है जो पृथ्वी पे आया, कब आया इसकी चर्चा करेंगे, बाद में करेंगे। और यहां से हम देखेंगे 2022 में एक मानव आ गया, हम लोग आ गए, ठीक है। ये हम लोग हैं, ये कब के हैं भाई? 2022 के, 22 के। यानी पहले एक मानव था जब उसकी धरती पे आया, और आज का मानव 2022 का मानव, ठीक है। काल के विभाजन देखिए कैसे करते हैं। एक ब्रिटेन के एक जो है जॉन ग्रिगेडियर थे जिन्होंने कैलेंडर का आविष्कार किया। जॉन ग्रिगेडियर ने कहा कि ये हम मानते हैं कि विश्व में अगर इतिहास पढ़ा जाएगा तो उसको विभिन्न रूपों में पढ़ने के बजाय ईसा मसीह के जन्म से मानते हैं, ठीक है। ईसा मसीह का जन्म वो बताते हैं कि एक तारीख को, दिन सोमवार को, सन एक को होता है, वो माना जाता है। यानी हम भी मान लेते हैं कि ईसा मसीह का जन्म यहाँ होता है और वो डेट क्या था, एक तारीख था, एक जनवरी, एक तारीख एक जनवरी और सन एक। इस समय ईसा मसीह का जो है, जो है जन्म होता है। ईसा मसीह की मृत्यु किसने किया, सूली पे किसने चढ़ाया, नाम जान के आश्चर्य करेंगे, उसका नाम पोट्री था, ठीक है। तो छोड़िए उसकी चर्चा नहीं करेंगे हम लोग। यहाँ देखेंगे इतिहास का विभाजन, यानी ईसा मसीह का जब जन्म होता है, यहाँ ईसा मसीह का जन्म, ठीक है, तो जन्म से पहले, यानी देखिएगा ये काल विभाजन ऐसे चल रहा है, ठीक है। जन्म से पहले जो घटनाएं थीं उसे ईसा पूर्व कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ईसा पूर्व। जन्म के बाद जो घटनाएं थीं उसे ईस्वी कहा जाता है, ठीक है। जन्म से पहले जो घटनाएं थीं उसे ईसा पूर्व या बिफोर क्राइस्ट बीसी के नाम से जाना जाता है। जन्म के बाद जो घटनाएं थीं उसे एडिनोडामिन या एडी के नाम से जाना जाता है। वर्तमान में इसे BCE common era, before common era के नाम से भी जाना जाता है और वर्तमान में इसे सीई के कॉमन ईरा के नाम से भी जाना जाता है। क्लियर है? यानी ईसा मसीह के जन्म से पहले जो भी घटनाएं घटी वो ईसा पूर्व की हैं, ईसा मसीह के जन्म के बाद जो घटनाएं घटी वो ईस्वी की हैं। अब प्रश्न क्या आता है, कौन कौन सी घटनाएं ईसा मसीह के जन्म से पहले की हैं और कौन कौन सी घटनाएं ईसा मसीह के जन्म के बाद की हैं?
क्लियर है? आइए देखा जाएगा इसको कौन कौन सी घटना है। तो उन्होंने कहा कि इस धरती पर मानव सबसे पहले पाषाण काल में आया। पाषाण काल यानी पत्थरों का काल, जब मानव का जीवन सिर्फ भोजन करना था, उद्देश्य क्या था? भोजन करना और शिकार करना, जानवरों को मारना और कच्चा खाना और अपने जीवन का किसी तरह निर्वहन करना, पाषाण काल कहा जाता है। पाषाण काल का समय 5000 ईसा पूर्व से लेकर माना जाता है, लेकिन इसमें इतिहासकारों का मतभेद है, इसलिए आपसे एग्जाम में ये प्रश्न नहीं आना है। पाषाण काल से प्रश्न नहीं आएगा। अभी आपने देखा हड़प्पा काल से भी प्रश्न ये नहीं आएंगे, ठीक है। वैदिक काल से प्रश्न आते हैं, इसलिए हम लोग क्या करेंगे, पाषाण काल को, हड़प्पा काल को, अराजक काल को बहुत ज्यादा महत्व नहीं देंगे, क्योंकि वो उससे प्रश्न नहीं आते हैं। लेकिन समझने के लिए उसको हम लोग चर्चा उसकी करेंगे, नोट्स में लिखेंगे। ठीक वैसे ही कि मैथ के एग्जाम में मैथ का कैलकुलेशन, मैथ में पहाड़ा गिनती नहीं पूछता है, लेकिन वो आपको जानना चाहिए, तभी आप कैलकुलेशन ठीक और सही तरीके से फास्ट कर पाएंगे, ठीक है। उसी तरह जीएस को समझने के लिए कुछ बिंदुओं को पढ़ना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, भले वो एग्जाम में आए या न आए, ठीक है। तो इतिहास शुरू कहाँ से करते हैं हम लोग? शुरू करते हैं पाषाण काल से। जो जिनका सब्जेक्ट हिस्ट्री रहा होगा उनको ये बहुत आ, हल्का लग रहा होगा। ये जानबूझकर मैं बिल्कुल हल्का कर दिया हूँ कि वो बच्चे जो साइंस के होंगे, जिनको जीएस से इतिहास से डर लगता है, वो बिल्कुल इजीली समझ में आ जाए, ठीक है। तो इतिहास के लैंग्वेज को मैं छोड़ के अपने लैंग्वेज पे आ गया हूँ और समझाने के लिए आप लोग को ऐसा कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ देखेंगे पाषाण काल सबसे पहले मानव आया पाषाण काल में। पाषाण काल के बाद क्या आता है भाई? हड़प्पा काल। हड़प्पा काल आगे मैं बताऊंगा। हड़प्पा काल को ही सिंधु सभ्यता कहते हैं, कासे कालीन सभ्यता कहते हैं, प्रथम नगरी सभ्यता कहते हैं, ठीक है, जिसका कार्यकाल 2350 से जो है 1750 ईसा पूर्व था। हड़प्पा काल के बाद क्या आएगा? वैदिक काल, जहां से हम लोग को डिटेल पढ़ना है। कौन सा काल आएगा? वैदिक काल। वैदिक काल के बाद क्या पढ़ना है हम लोग को? वैदिक काल के बाद 16 महाजनपद की चर्चा करेंगे। 16 महाजनपद से प्रश्न कम आते हैं। उसके बाद चर्चा करेंगे जैन धर्म के साहित्य की, जैन धर्म एग्जाम में आपके आने हैं। उसके बाद क्या आएगा? बौद्ध धर्म आएगा। बौद्ध धर्म के बाद क्या आएगा? उसी बीच जो है हर्यक वंश आता है। हर्यक वंश, शिशुनाग वंश, नंद वंश, मौर्य वंश, ठीक है, कर्ण वंश, शुंग वंश, सातवाहन वंश, कुषाण वंश। याद रखिएगा कुषाण वंश आते आते यानी 7800 ईस्वी में, और कुषाण वंश इसमें चला आता है, यानी ईस्वी में चला आता है, ठीक है। वंश की चर्चा करेंगे तो लंबा हो जाएगा। यानी कुषाण वंश के बाद कुषाण वंश के जो शासक होते हैं वो ईसा पूर्व में भी रहते हैं और ईस्वी में भी रहते हैं, ठीक है। प्रश्न जो भी हो आप कमेंट करिएगा, मैं बताऊंगा आपको। यानी कुषाण वंश के शासक ईसा पूर्व में भी रहते हैं, ईस्वी में भी रहते हैं। और ऐसा नहीं है कि कुषाण वंश के शासक रहते हैं, भारत में और भी ऐसे वंश है जो दोनों कालों में रहते हैं, लेकिन वो घटनाएं दक्षिण भारत की हैं, उत्तर भारत की इधर की बात हम लोग नहीं कर रहे हैं, ठीक है। इसको समझने के लिए हम लोग आते हैं दूसरे पेज पे, ठीक है। देखा जाए दूसरे पेज पे कैसे समझे इसको कि भारत में इतिहास का विभाजन करने के लिए ऐसे देखिए, जैसे कहा जाए वर्तमान में राष्ट्रीय संवत कौन सा है, तो वर्तमान में राष्ट्रीय संवत शक संवत है। शक संवत कब लाया गया? 78 ईस्वी में लाया गया। किसके द्वारा लाया गया? तो कुषाण वंश के शासक कनिष्क के राजा रोहण के दिन या जो है उसके अभिषेक के दिन लाया गया। 78 ईस्वी वर्तमान में भारत का राष्ट्रीय संवत है। लेकिन भारत का हिंदू संवत कौन सा है? तो विक्रमी संवत। विक्रमी संवत कब लाया गया? संतावन ईस्वी में लाया गया। उसके बाद गुप्त वंश या गुप्त वंश में एक संवत लाया गया, गुप्त या बल्लभी संवत 319 ईस्वी में लाया गया। उसके बाद मुस्लिम संवत कौन सा होता है? हिजरी संवत होता है, 622 ईस्वी में लाया गया। तो उसकी चर्चा हम लोग करेंगे दूसरे पेज पे, ठीक है। आते हैं हम लोग दूसरे पेज पे, देखिएगा। फिर मैं बनाता हूं यहाँ पाषाण मानव, ठीक है, और ये 2022 का मानव, और ये प्रश्न आपके एग्जाम में आने हैं 2022 का मानव। अब देखिएगा, अभी हमने बताया था ये मानव चला यहाँ से, अब प्रोग्रेस करते करते यहाँ आ गया। और इतिहास को पढ़ने के लिए जो है सीजे थॉम्सन ने क्या किया, ग्रेगेडियन ने यहाँ विभाजन रेखा लगा दिया। विभाजन रेखा क्या था? एक एक सन एक, दिन कौन सा? सोमवार। क्लियर है? क्या कौन सी घटना होती है? ईसा मसीह का जन्म होता है, ईसा मसीह का जन्म ये माना गया है, मसीह का जन्म ये माना गया है, ठीक है। और इधर की घटना को अभी हमने क्या बताया आपको, इधर की घटना को आप बोलेंगे ईसा पूर्व, क्या बोलेंगे? ईसा पूर्व या बीसी या जो है बीसीई, ठीक है, या करके। इधर की घटना को क्या बोलेंगे? ईस्वी, ईस्वी या एडिनोडोमिन एडी या सी। क्लियर है? हम लोग तीन संवत की चर्चा करेंगे, एक विक्रमी संवत, एक शक संवत, ठीक है, और तीसरा गुप्त संवत या बल्लभी संवत, और उसके बाद मुस्लिम धर्म का हिजरी संवत की चर्चा करेंगे। यहाँ देखिएगा, ठीक है, ध्यान से देखेंगे, ये 2022 सन चल रहा है। अब हम आते हैं यहाँ पे एक डेट लिखते हैं और ये डेट है संतावन, संतावन बी सी ई। यहाँ बी सी ई क्यों लिख रहे हैं? क्योंकि ये इधर ईसा पूर्व की घटना है। और क्या हुआ था, इधर लिख सकते हैं विक्रमी संवत, विक्रमी संवत ये इसी से हिंदू धर्म में विवाह शादी होता है, या कह सकते हैं हिंदू संवत, याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद 78 की बात करेंगे, देखिएगा 78, यहाँ 78 क्योंकि इस काल में आ गए तो हम लोग ईस्वी की बात करेंगे। 78 ईस्वी, क्या नाम है इसका? इसका नाम है जो है शक संवत। क्या नाम है? शक संवत। कौन लाया? तो राजा कनिष्क लाया।
कनिष्क लाया। और किस वंश का था? तो कुषाण वंश का था। आपके मन में एक प्रश्न आ रहा होगा कि ये किस राजा ने लाया था? तो ये प्राचीन इतिहास की बात है। प्राचीन इतिहास की कई चीजें जो है क्लियर नहीं होती, तो ये बताया जाता है कोई विक्रमादित्य नाम का राजा ने लाया और भारत में चौदह राजाओं को विक्रमादित्य की उपाधि प्राप्त थी। ठीक है, इसकी चर्चा बाद में करेंगे, आपके एग्जाम में यहीं से काम चल जाएंगे। उसके बाद हम लोग चर्चा करेंगे शक संवत के बाद देखेंगे, चर्चा करेंगे हम लोग सीधे तीन सौ उन्नीस की बात करेंगे, तीन सौ उन्नीस एडी या ईस्वी की बात करेंगे। इसे गुप्त संवत, गुप्त संवत या वल्लभी संवत के नाम से जाना जाता है। ठीक है, वल्लभी संवत के नाम से जाना जाता है, जिसको चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त प्रथम, प्रथम ने अपने राजा रोहड़ के दिन इसको लागू किया था, गुप्त या वल्लभी संवत को। हिजरी संवत की बात करेंगे तो छह सौ, छह सौ बाईस ईस्वी में ये लागू किया गया था, छह सौ बाईस ईस्वी में इसे लागू किया गया था। ठीक है, ये इसको हिजरी संवत कहते हैं, यहाँ हम लिखते हैं, जगह कम है, हिजरी संवत के नाम से जाना जाता है। आपके एग्जाम में एक प्रश्न क्या आ सकते हैं जो अभी तक नहीं आया है, इतिहास को समझने वाले, पेपर बनाने वाले यहाँ से एक प्रश्न बनाते हैं, देखिएगा आपको दिखाई दे रहा होगा। अगर हम चर्चा करें ये दो हज़ार बाईस का मानव है, तो दो हज़ार बाईस के मानव या दो हज़ार बाईस से विक्रम संवत कितने दूरी पर है, क्या आंसर होगा इसका? यहां से देखिएगा, एक सन एक है, एक से बाईस हुआ तो बाईस में क्या करेंगे, संतावन को जोड़ देंगे, यानी दो हज़ार बाईस में संतावन जोड़ देंगे, उतना दूर है क्या विक्रमी संवत या हिंदू संवत। लेकिन अगर वही पूछ दे कि भारत का वर्तमान राष्ट्रीय संवत शक संवत दो हज़ार बाईस से दो हज़ार तेईस से कितने वर्ष पहले है, तो क्या करेंगे, दो हज़ार बाईस तेईस में अठहत्तर घटा देंगे तो शक संवत निकल आएगा। क्लियर है? क्योंकि इधर क्या होता है, ये माइनस चलता है, याद रखिएगा, ये माइनस कब से चल रहा है, ये तेईस सौ पचास से। कहा जाता है सिंधु सभ्यता भारत में हड़प्पा सभ्यता तेईस सौ पचास से शुरू हुआ, तो तेईस सौ पचास से कहां तक आएगा, फिर से समझ लीजिए, ये एक तक आएगा, यानी ये घटेगा, ये घटेगा और ये क्या होगा, ये बढ़ जाएगा। ठीक है, ये बढ़ते बढ़ते एक हुआ, कभी दो हुआ, कभी तीन हुआ, कभी चार हुआ, कभी पांच हुआ, दो हज़ार बाईस हो गया, अब कुछ दिन बाद तेईस हो गया, फिर चौबीस हो जाएगा। क्लियर है? यानी एडी क्या होता है, शुरू से सीधा चलता है। अब बीसी क्या होता है, तेईस सौ पचास से घट के आ रहा है एक। वीडियो पूरा देखिएगा, आपको समझ में आएगा। ठीक है, आप लोग असिस्टेंट प्रोफेसर होने वाले हैं, खुद मेच्योर हैं, मैं लाइक और सब्सक्राइब के लिए नहीं कर सकता, आप खुद समझ सकते हैं इस चीज को। अच्छा लगे करिएगा, ना लगे मत करिएगा, लेकिन पूरा वीडियो देखिएगा। फिर देखिए यहाँ देखते हैं हम लोग चर्चा करते हैं यहाँ पे। अब आपसे पूछे हिजरी संवत दो हज़ार बाईस से कब की चर्चा होती है, कब कितना वर्ष पहले की घटना है, तो दो हज़ार बाईस तेईस से हम लोग क्या करेंगे, छह सौ बाईस घटा देंगे और जितना समय आएगा वो निकाल लेंगे।
क्लियर है? ये तो इसका विभाजन हो जाता है, एग्जाम में पूछे अगर तो ये आप विभाजन कर सकते हैं। और हम लोग इतिहास को कैसे पढ़ा जाए, इतिहास का विभाजन अन्य क्षेत्रों में कैसे होता है कि जैसे प्राचीन इतिहास या मध्यकालीन इतिहास या मॉडर्न हिस्ट्री कैसे करते हैं, इसको देखा जाए। नेक्स्ट पेज में देखा जाए। अच्छा, ये टेस्ट सीरीज हम लोग चला रहे हैं और इस टेस्ट सीरीज में PDF notes, model paper, syllabus wise test, unit wise test, solved paper, video test और प्रैक्टिस सेट, ये एग्जाम तक रहेंगे इसकी वैलिडिटी। और ये टेस्ट वीडियो अनलिमिटेड बार आप देख सकते हैं, यूनिट वाइज टेस्ट भी है। और अभी हम हाल में ही एक टेस्ट पेपर रेडी करा रहे हैं, प्रतिदिन आपका एक टेस्ट होगा जो लोग परचेज किए हैं, तो अगर किसी को लेना हो तो ले सकता है। ये उन्नीस सौ निन्यानवे इसका रेट है। अभी ये चूंकि वर्क इन प्रोसेस में है इसलिए नौ सौ निन्यानवे में दिया जाएगा, दिया जा रहा है, आगे इसका रेट बढ़ जाएगा। इसके लिए सॉफ्टवेयर आपको अपने मोबाइल में इंस्टॉल करने के लिए नीचे जो बाएं साइड में नंबर दे रखा गया है उस पर हेलो या कुछ लिख के भेजिए अपना नाम, तो लिंक चला जाएगा। उसको इंस्टॉल करके उसमें फ्री में टेस्ट, फ्री में वीडियो, फ्री में पीडीएफ, फ्री में कई चीज़ें दी गई हैं, उसको देखिए, एनालिसिस करिए क्या लेने लायक है, अच्छा लगे लीजिए, फिर आगे जैसे मर्जी हो देखिए। आइए हम लोग क्लास शुरू करते हैं। देखा जाए इतिहास का विभाजन कैसे करते हैं। इतिहासकार क्या कहते हैं कि इतिहास को तीन भागों में बांटा जा सकता है। ठीक है, कितने भागों में बांटा जा सकता है? तीन भागों में बांटा जा सकता है। किन किन भाग, भागों में देखिएगा। सबसे पहले क्या कहते हैं कि पाषाण काल, पाषाण काल की चर्चा करते हैं, यानी पत्थर का काल। उसके बाद क्या कहते हैं? धातु काल, ठीक है। उसके बाद क्या कहते हैं? ये लौह काल, ठीक है, लौह काल याद रखिएगा। और इसको विभाजन किसने किया? तो उस इतिहासकार का नाम था सी जे थॉमसन। क्या नाम था? सी जे थॉमसन नाम था। इन्होंने कब किया था? तो 1820 में किया था। ये कौन थे? तो डेनमार्क, डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेगन, यूरोप का देश है। डेनमार्क संग्रहालय के, संग्रहालय के ये भूतपूर्व अध्यक्ष थे, ठीक है, ऐसे कह सकते हैं। देखिए, चूंकि इतिहास जो है, प्राचीन इतिहास में बड़ा मतभेद है, अलग अलग राइटर की किताब को अगर आप बुक को पढ़ेंगे तो उसमें अलग चीज दिया है, लेकिन आपको बहुत ज्यादा डीपली नहीं पढ़ना है, लाइटली आपके एग्जाम में आएगा, वो भी संस्कृति से संबंधित। मैंने आपसे कहा संस्कृति को समझाने के लिए कुछ चीजों को आपको समझना जरूरी है। यानी कह सकते हैं कि सी जे थॉमसन ने क्या किया था कि इतिहास का विभाजन तीन भागों में किया, पाषाण काल, धातु काल और लौह काल। इसी चीज को भारतीय इतिहासकार लोग कैसे बांटते हैं, वो क्या कहते हैं देखिएगा। वो कहते हैं इतिहास को हम इस रूप में नहीं, इस रूप में लेंगे। किस रूप में लेंगे इतिहास का विभाजन? ये क्या करते हैं, ये कहते हैं इतिहास का विभाजन प्रागैतिहासिक काल, प्रागैतिहासिक काल।
इतिहास का विभाजन ये कहते हैं आदि ऐतिहासिक काल, आदि ऐतिहासिक काल। थोड़ा सा मेरी हैंडराइटिंग अच्छी नहीं है फिर भी समझ में आ रहा होगा। उसके बाद ऐतिहासिक काल, ऐतिहासिक काल आप कमेंट जरूर करेंगे वीडियो कैसा है, क्योंकि ये क्लासेस मेरी स्टार्ट आज पहला दिन है। कुछ सुधार करना हो, कोई प्रॉब्लम हो, आप जरूर बताएंगे, तभी तो उसके नेक्स्ट वीडियो में सुधार करेंगे, ठीक है। लेकिन समय दीजिए, अब मैं समय हूँ दे रहा हूँ, आप भी समय दीजिए। आप लोग हाथ पैर धुल के एकदम इस एग्जाम के पीछे लग जाइए, मैं नहा धो के पीछे लग जा रहा हूँ, कैसे नहीं निकलेगा आप लोग का। अब देखिएगा, इतिहास को तीन भागों में बांटा गया, कैसे? प्रागैतिहासिक काल, आदि ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल। सेम चीज है, यानी इसको आप प्रागैतिहासिक काल में क्या कह सकते हैं कि पत्थर का काल, क्या कहेंगे? पत्थर का काल। और आदि ऐतिहासिक में क्या कहेंगे? लिखित इतिहास, क्या कहेंगे? लिखित इतिहास, याद रखिएगा। और ऐतिहासिक में भी क्या हो जाएगा? लिखित इतिहास, लिखित इतिहास, दोनों में लिखित इतिहास। अंतर क्या है देखिएगा, इसको इस काल में तो मानव कुछ था ही नहीं, लिखता लिखना पढ़ना जानता नहीं था, छोड़ दिया जाए कहानी। आदि ऐतिहासिक काल में और ऐतिहासिक काल का मानव लिखना पढ़ना जानता था, लेकिन आदि ऐतिहासिक काल के लिखावट को पढ़ा नहीं गया है, केवल ऐतिहासिक काल के इतिहास को पढ़ा गया है। क्यों नहीं पढ़ा गया भाई? क्योंकि आदि ऐतिहासिक काल में जो अक्षर होते थे वो चित्रों के माध्यम से होते थे, यानी चित्राक्षर पढ़ा जाता था। जैसे मान लीजिए हम लोग क बनाते हैं, ए बनाते हैं, वो लोग ए या क को सूरज बना दिए, हम लोग बी बना दिए, बी को लोग चांद बना दिए, हम लोग सी बना दिए और सी को लोग जो है पेड़ बना दिए, कुछ भी बना दिए। यानी इस काल के इतिहास को पढ़ा नहीं गया है। और उसका एग्जाम्पल क्या है? हड़प्पा सभ्यता या सिंधु सभ्यता। क्लियर है? लेकिन इस काल के इतिहास के विषय में पढ़ा गया है, ऐतिहासिक काल के इतिहास के विषय में पढ़ा गया है, जिसकी स्रोत क्या है। अब इस इतिहास को पढ़ा गया तो स्रोत क्या है? तो पुस्तकें हैं, अभिलेख हैं, मूर्तियां हैं, तमाम ऐसी वस्तुएं हैं जिनके उम्र का निर्धारण करके इस ऐतिहासिक काल के वस्तुओं का हम लोग इतिहास को पढ़ा जाता है। अब यहाँ एक प्रश्न फंस रहा है, प्रश्न क्या फंस रहा है कि उम्र का निर्धारण ये लोग कैसे करते हैं। तो उम्र के निर्धारण की बात करने के लिए आइए एक पेज पे आते हैं, दूसरे पेज पे। तो देखिएगा, इतिहास में लिखते हैं हम यहाँ पे, इतिहास में उम्र का निर्धारण, उम्र का निर्धारण कैसे करते हैं, इतिहास में उम्र का निर्धारण कैसे करेंगे देखिएगा। उम्र का निर्धारण करने के लिए तीन विधियां मैं आपको बताऊंगा जो आपके एग्जाम में आता है। कितनी विधियां? तीन विधियां, ठीक है। सबसे पहला विधि मेरे हिसाब से यूरेनियम विधि।
कौन सी विधि? यूरेनियम विधि, याद रखिएगा यूरेनियम विधि। भारत में यूरेनियम सिर्फ यादुगोड़ा की खान झारखंड से मिलता है, याद रखिएगा। किससे मिलता है? यादुगोड़ा की खान कहाँ? झारखंड से मिलता है। यूरेनियम धातु भारत में महंगी होने के कारण और भारत में यूरेनियम कम पाए जाने के कारण भारत में यूरेनियम के जगह पे थोरियम का प्रयोग होता है। और थोरियम कहाँ मिलता है? केरल के मोनोजाइट बालू में मिलता है। अब ये थोरियम होता क्या है? तो अपशिष्ट पदार्थों का कह सकते हैं चूरा होता है, ठीक है। अपशिष्ट जो पहाड़ होते हैं उनका क्या होता है? चूरा होता है, ठीक है। भारत में कई ऐसे अपशिष्ट पहाड़ हैं, ठीक है, जो प्री कैम्ब्रियम युग के थे, उसकी चर्चा हम लोग जियोग्राफी में करेंगे। यहाँ हम लोग देखते हैं इतिहास में उम्र का निर्धारण पहला करते हैं यूरेनियम विधि से, यानी यूरेनियम विधि से क्या होता है, पृथ्वी का, पृथ्वी का और चट्टानों का उम्र ज्ञात किया जाता है। क्लियर है? यूरेनियम विधि से पृथ्वी का और चट्टानों का क्या करते हैं, उम्र ज्ञात करते हैं। एक याद रख लीजिएगा। दूसरा देखिएगा वलय वृद्धि, वलय की चर्चा हम करते हैं। वलय वृद्धि, वलय, ये एक मिनट इसको मिटा दें, वलय द्वारा, ठीक है, वलय द्वारा, वलय द्वारा किसका करते हैं, तो वृक्षों का, ठीक, किसका करते हैं, लकड़ियों का, या कह सकते हैं पेड़ों का। किसका करते हैं, पेड़ों का। जैसे मान लीजिए अगर ये वृक्ष ऐसे देखिएगा, इसको मैं यहाँ मैं समझा रहा हूँ, अगर ये पेड़ है और इस पेड़ को काट दिया जाए, ठीक है, इस पेड़ को काट दिया जाए तो ये पेड़ कैसे दिखाई देगा, ऐसे दिखाई देगा। आप लकड़ी कटते हुए देखे होंगे, उसमें गोला होता है, जितना गोला होता है उतने साल का वो पेड़ कहा जाता है, ठीक है, उतने उसमें वलय होते हैं। तो वलय को गिनकर पेड़ों का निर्धारण किया जाता है। इन दोनों को मैं पहले बता दिया कि एग्जाम में कम पूछता है, यानी पृथ्वी का और चट्टानों की उम्र कैसे ज्ञात करते हैं, यूरेनियम विधि से। पेड़ों का कैसे ज्ञात करते हैं, वृक्षों का, वलय विधि से। बाकी संसार में जो कुछ भी है उसके उम्र का निर्धारण कार्बन डेटिंग विधि से या सी चौदह विधि से किया जाता है, याद रखिएगा। तीसरा हम क्या लिखे हैं यहाँ पे, तीसरा लिखते हैं सी चौदह या कार्बन डेटिंग विधि, कार्बन डेटिंग विधि, ठीक है। इससे क्या करते हैं, इससे जो है कह सकते हैं मुद्रा का, मूर्ति का, अभिलेख का, अभिलेख का आदि का, आदि का उम्र का निर्धारण करते हैं, उम्र का निर्धारण करते हैं, ठीक है। जैसे आपको एक इंटरेस्टिंग बात बता दूं, भारत में मुद्रा शास्त्र के जनक जेम्स प्रिंसेप है। जेम्स प्रिंसेप एक अंग्रेज अधिकारी थे जो टकसाल, कलकत्ता टकसाल के जो है अधिकारी थे। टकसाल मतलब जहां सिक्के को बनाया जाता है, कारखाना।
जेम्स प्रिंसेप ने इसको जब पढ़ा तो उसके पहले के इतिहास को, यानी जेम्स प्रिंसेप ने भारत में ब्राह्मणी लिपि को पढ़ा। ब्राह्मणी लिपि याद रखिएगा, सम्राट अशोक की चार लिपियां थी, ब्राह्मणी लिपि, अरमाइक लिपि, ग्रीक लिपि, खरोष्ठी लिपि। भारत में ब्राह्मणी लिपि था, बस इतना समझिए, बाकी अफगानिस्तान में था, उधर था, पाकिस्तान में था, उसकी चर्चा नहीं करेंगे, आपके एग्जाम में नहीं आएगा। प्रश्न क्या आएगा कि वर्तमान में भारत की राष्ट्रीय लिपि क्या है? तो देवनागरी लिपि है। देवनागरी लिपि का विकास किससे हुआ? तो ब्राह्मणी लिपि से हुआ। ब्राह्मणी लिपि किसका था? तो सम्राट अशोक का था। तो सम्राट अशोक की ब्राह्मणी लिपि को किसने पढ़ा? तो जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा। किस सन में पढ़ा? अठारह सौ पैंतीस छत्तीस में पढ़ा। पढ़ा तो क्या हो गया भारत में ऐसा कि एग्जाम में बार बार इनका नाम आता है जेम्स प्रिंसेप का। उसके पहले हम लोग पढ़ते थे, जो अभिलेख को पढ़ते थे, जो श्रीलंका के राजा का था, जब उसने ब्राह्मणी लिपि को पढ़ना शुरू किया, याद देखिएगा आज तक कोई लिपि पढ़ी नहीं गई है, सिर्फ ब्राह्मणी लिपि ही पढ़ी गई है, कोई लिपि आज तक पढ़ी नहीं गई, सिर्फ ब्राह्मणी लिपि पढ़ी गई है। और लिपि क्या होता है? जैसा बोला जाए, जैसा बोला जाए वैसा लिखा जाए, वैसा पढ़ा जाए, सब एक जैसा, वो लिपि कहलाता है। जैसे हम लोग पढ़ते हैं, बोलते हैं, बोलने की भाषा कुछ और होती है, किताबी भाषा मानक भाषा होती है, रेडियो की भाषा मानक भाषा होती है, टेलीविजन की भाषा मानक भाषा होती है, यानी पढ़ने की भाषा अलग है और बोलने की भाषा अलग है, लेकिन लिपि में ऐसा नहीं है। मैं क्या कह रहा था, वर्तमान में भारत की राष्ट्रीय लिपि देवनागरी लिपि, देवनागरी लिपि का विकास किससे हुआ? तो ब्राह्मणी लिपि से। ब्राह्मणी लिपि को किसने पढ़ा? तो जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा। क्लियर है? तो आखिर उसके बाद जो उम्र का निर्धारण किया गया, वस्तु पाई गई तो कह दिया गया ये अशोक के काल का था, ये इसके काल का था, उसके काल का था, कैसे निकाला गया? यानी कार्बन डेटिंग विधि से इस चीज को निकाला गया। ठीक है, अब हम लोग शुरू करते हैं हिस्ट्री को। नेक्स्ट क्लास में पढ़ा जाएगा, क्लास लंबी हो जाएगी और बहुत लंबा क्लासेस भी आपको बोरिंग होगा। और हम लोग नेक्स्ट क्लास में शुरू करेंगे प्राचीन इतिहास को। ठीक है, प्राचीन इतिहास में पाषाण काल के विषय में ज्यादा आपको नहीं बताएंगे, सिंधु सभ्यता के विषय में कुछ चर्चा कर देंगे, उसके बाद वैदिक काल के विषय में हम लोग ठीक से जानेंगे। वैदिक काल से सांस्कृतिक इतिहास, यानी आपके एग्जाम में जो भारतीय सांस्कृतिक इतिहास की प्रमुख विशेषता है उससे प्रश्न आते हैं। अब देखिएगा एक और प्रश्न ये आता है, प्रश्न ये आ रहा है कि हम लोग भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कब पढ़ा जाए। जैसे अभी आप देखे होंगे तो हमारे हिसाब से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को मिडिवल हिस्ट्री पढ़ने के बाद हम लोग पढ़ेंगे, क्योंकि आपके एग्जाम में भारतीय संविधान से भी प्रश्न है, जो प्रस्तावना है, मूल अधिकार है, मूल कर्तव्य है, या विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका से जो प्रश्न आएंगे, लोक सेवा आयोग से आएंगे, निर्वाचन आयोग से प्रश्न आएंगे, तो वो ठीक ठाक आपको संविधान से आपको पढ़ना पड़ेगा। यानी पहले प्राचीन इतिहास को, फिर मिडिवल हिस्ट्री को, फिर जो है मॉडर्न हिस्ट्री को, और मॉडर्न हिस्ट्री के साथ साथ अंग्रेजों का प्रवेश होता है और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में जो ये चैप्टर भी हम लोग कवर करेंगे। तो क्रम से पढ़ेंगे तो ठीक समझ में आएगा।
और फिर भी कुछ और कमेंट में आप लेकिन पढ़ना और बताइएगा, उस तरीका बदल देंगे। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को इतना ऐसे पढ़ा जाएगा, इतना इसको तीर मारा जाएगा, इतना तीर मारा जाएगा कि पता नहीं चलेगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का मुंह कौन सा खाना कहाँ से खाएगा। समझ में आ रहा है? पूरा छलनी छलनी कर दिया जाएगा और इसको कुकर में सीटी बजा के और आपको नाश्ता खाना के आराम से परोस के खिला दूंगा। मेरे कहने का मतलब आपको आराम से समझ में आ जाएगा, ठीक है। एकदम घबराइएगा नहीं, जितने लोग का जीएस कमजोर है आप पूरे क्लास को देखिए और पूरी उम्मीद है और मैं कोशिश करूंगा कि आपको सब क्लास जो है वीडियो देखते ही याद हो जाए, ठीक है। तो क्लास ये काफ़ी लंबा हो रहा है इसलिए इसको ओवर करना चाहेंगे। हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। और उम्मीद है कि अगर आपको इसमें कुछ और सुधार कुछ करना होगा तो कमेंट बॉक्स में आप इसको लिखिएगा, ठीक है। तो अगर जिनको वीडियो अच्छा लगे ये वीडियो को लाइक जरूर करिए ताकि मुझे मोटिवेशन मिले, और कमेंट भी लिखा करिए आप लोग, ठीक है, कि कुछ भी अगर बात हो तो, ठीक है। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।